वेल्कम टुशनल डिक्टेशन अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकान जरूर दोबाएं डिक्टेशन पांच सेकेंड बास चुरू होगा Ready Start रूस की चर्चा आमतोर पर वैस्विक कूटनीती के संदर्भ में ही होती है वहां की आंतरिक राजनीती में क्या कुछ घट रहा है इसकी खबरें कम आती है बहरहाल हाल में वहां से आए एक समाचार ने सब को चौका दिया समाचार यह है की रूस के राश्ट्रपती फ्लादमीर पुतीन के देश में व्यापक समवैधानिक सुधारों का प्रस्ताव रखने के बाद प्रधानमंत्री दिमित्री मेदवेदेव और उनकी पूरी कैबिनिट ने इस्तीफा दे दिया है मेदवेदेव ने कहा की राश्ट्रपती पुतीन के इन प्रस्तावों से देश के सत्ता ढाचे और सक्ती संतुलन में काफी अहम बदलाव आएंगे पुतीन ने जो प्रस्ताव रखे हैं उन्हें लेकर देश भर में वोटिंग कराई जाएगी इनके लागू होने की इस्तिती में सत्ता की ताकत राश्ट्रपती से ज़्यादा संसत के पास होगी ज्यादातर विसे सग्य मान रहे हैं कि पुतीन ने यह कदम खुद को 2024 के बाद भी सत्ता के शिर्ष पर बनाए रखने के लिए उठाया है प्रेजिडेंट के रूप में उनका चौथा कारेकाल 2024 में खतम होने जा रहा है और मजूदा संविधान के तहत वह अगले बार राश्ट्रपती नहीं बन सकते प्लादमीर पुतीन की स्थिती रूस के बेताज बादशाह जैसे है हालां की वह रूसियों को बड़ी कुसलता के साथ यह आभास दिलाते रहे हैं की वे एक लोकतंत्र में रहते हैं और उनके पास भी वे तमाम अधिकार हैं जो बाकी लोकतंत्रिक देशों में हुआ करते हैं आगे भी सत्ता में बने रहने के लिए वे एक नई प्रणाली लाने का नाटक कर रहे हैं तो इसमें कोई आश्चेर्य नहीं है उनके उपर ना तो जनता का कोई दबाव है नहीं विपक्ष का कह सकते हैं की रूस में पुतीन मार का जनतंत्र चल रहा है लेकिन यह रातो रात नहीं हो गया पुतीन ने बड़े सुनियोजित तरीके से अपनी ताकत बढ़ाई पुर्व राष्ट्रपती बोरिस यल्त सीन ने अस्वस्त होने की वजह से 31 दिसंबर 1999 को जब अचानक अपने इस्तीफे की घोशना कर दी तब पुतीन ने अंतरिम राष्ट्रपती के तोर पर सत्ता संभाली थी फिर मार्च 2000 में जनता ने राष्ट्रपती के तोर पर उन्हें चुन लिया सत्ता में आने के कुछ दिन बाद ही पुतीन ने मीडिया पर नियंतरन कायम करना शुरू कर दिया मीडिया मुगल कहलाने वाले गुसीन स्की के स्वतंत्र चैनल एन टीवी जैसे बड़े संस्थानों को विवश किया गया की वे सारे कारक्रम सरकार के पक्ष में ही दिखाएं पुतीन की पापुलरिटी रेटिंग को बढ़ा चढ़ा कर दिखाएं और उनके विरोधियों पर उंगले उठाएं उसके बाद पुतीन ने उन कुलीनों को निशाना बनाया जो रूस की राजनेती में खासा दखल रखते थे उनमें से कुछ को जेल में डाल दिया गया और कुछ देश छोडने को मजबूर हो गए पुतीन ने राष्टवाद सेना और धर्म को बढ़ावा देते हुए महान रूस की छवी बनाने की कोशिस की साथ ही प्रॉक्सी अपोजीसन भी खड़ा किया उन्होंने बाकी विपक्ष दलों से भी काम चलाओं रिष्टे बनाए रखे देखें इस नएदाओं से वह अपनी सत्ता को कितना आगे ले जाते हैं स्टाप अगर आपको डिक्टिशन अचलागा हो तो विडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे डिक्टिशन देड़ी पाने के लिए चैनल को सब्स्क्राइब दिरूप करें